तो हेलो दोस्तों, आज हम एक माइक आपके लिए लेकर आए हैं जो कि एक शॉटगन माइक है। यहाँ पर बोया का लोगो है। यहाँ पर आपको दो बार कोड मिल जाते हैं, जिनमें से एक बार कोड पर एक टेप लगी आती है, यानी कि ये छुपा हुआ होता है, जिसके थ्रू आप इसको चेक कर सकते हैं, इसको वेरीफाई कर सकते हैं ये ओरिजिनल है या नहीं। यहाँ पर super cardioid condenser shotgun microphone लिखा है, यहाँ चाइनीज में लिखा है। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे तो फोटो बनी है इसकी प्रोडक्ट की। इसके अलावा यहाँ पर एक शू माउंट की फोटो भी है। यहाँ पर लिखा है compatible with smartphone, tablet, computer, camera and other devices. यहाँ पर बोया की ब्रांडिंग है और यहाँ पर देखेंगे तो पिक्चर बनी है। यहाँ पर चार ऑप्शन इन्होंने दिए हैं। सबसे पहले में हाई क्वालिटी साउंड मिलता है आपको, यहाँ पे रिकॉर्ड लायर यानी कि एक ये शॉक माउंट मिलता है। इसके अलावा नो बैटरी रिक्वायर्ड, कोई बैटरी की जरूरत इसमें नहीं है। या लास्ट में आपको three point five M jack headphone output भी इसके अंदर मिल जाता है। यहाँ पर भी वही सारे फीचर्स आप यहाँ पे लिखे हुए हैं। यहाँ पर पूरी स्पेसिफिकेशन इन्होंने लिखी हुई है, कितना वेट है, क्या डायमेंशन है, क्या सेंसिटिविटी है, ये सभी चीज़ें यहाँ पर लिखी हैं। इसका स्क्रीन हम स्क्रीन पर लगा देंगे, आप वहाँ से जाकर पढ़ सकते हैं। यहाँ पर अगर देखेंगे तो यहाँ पर इन्होंने इसकी M R P three thousand seven hundred कुछ लिखी है, लेकिन ये टू थाउजेंड के अंदर ही आपको मिल जाता है। तो अब इसको ओपन कर लेते हैं। और ये भी आपको पता है कि ये जो प्रोडक्ट है ये चाइना का प्रोडक्ट है। अब इसको ओपन कर लेते हैं। कोई सील वगैरह इसमें नहीं आती है। ओपन करने के बाद इसको निकालते हैं। अब इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद बॉक्स में और क्या मिलता है, बॉक्स में आपको एक यूज़र मैनुअल और एक ये वारंटी कार्ड मिल जाता है। इसको साइड में रखते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं, यहाँ पर आपको माइक मिलता है और ये माइक पिछले वाले boya B Y M M one mic से थोड़ा सा लॉन्ग भी है और थोड़ा थिक भी है। यहाँ पर आपको दो पोर्ट मिलते हैं, एक माइक्रोफोन के लिए है और दूसरा हेडफोन आउटपुट के लिए है। और क्या मिलता है देखते हैं इसमें। ये केबल smartphone के लिए है, इसमें smartphone लिखा हुआ है, माइक्रोफोन smartphone. ये जो केबल है ये आपके कैमरे के लिए है, इस पे कैमरा लिखा हुआ है। ये एक पाउच मिल जाता है जो कि बोया की ब्रांडिंग के साथ आता है। ये पुड़िया आपको पता है सबके साथ मिलती है। और एक ये रिकॉर्ड लायर वाला शॉक माउंट मिल जाता है। इसमें ऐसा ये जो शॉक माउंट है ये काफ़ी अच्छा शॉक माउंट है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का शॉक माउंट है। यहाँ पर एक ये रिकट लायर वाला सिस्टम दिया हुआ है जिसके थ्रू ये शॉक ऑब्जर्वर कर लेता है, कोई भी आवाज़ जो है आपके माइक्रोफोन तक नहीं पहुंचती है। तो ये काफ़ी अच्छी इन्होंने दिया है। कई बार हिलने पर अगर आप अपने माइक्रोफोन को हिलाते हैं तो उसमें आवाज़ आती है, वो आवाज़ को ये कट कर देता है। तो और कुछ नहीं है इसके अंदर। अब देख लेते हैं क्या क्या हमें मिला है बॉक्स के अंदर। सबसे पहले आपको मिलता है बोया का एक ये पाउच, फिर मिलता है एक ये माइक्रोफोन, के बाद मिलती है एक smartphone के लिए केबल, फिर मिलती है कैमरे के लिए केबल और एक ये शॉक माउंट, एक यूजर मैनुअल, एक वारंटी कार्ड मिलता है। ये सभी इसके अंदर मिलता है और कुछ नहीं मिलता है। अब इसको हम आपको इसके बारे में बता देते हैं इसकी क्वालिटी कैसी है। क्वालिटी इन सभी चीज़ों की काफ़ी अच्छी है। अब ये हम देखें तो इसमें कोई भी सेल या कोई बैटरी इसमें नहीं लगती है। जाली से लेकर पूरा माइक्रोफोन आपका मेटल से बना हुआ है और ये कार्डिरॉइड पैटर्न पे काम करता है। ये एक यूनिडायरेक्शनल माइक है, ओमनी डायरेक्शनल नहीं है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। ये जो भी सामने इसके आप बोलेंगे वही चीज़ों को ज़्यादा मेजरली रिकॉर्ड करेगा और बाकी जो आवाज़ होंगी उनको कट करने की कोशिश करेगा। और इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। तो आप बोया के जितने भी पाउच आते हैं उन सभी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। वायर की क्वालिटी भी अच्छी है, बस ये वायर की जो लेंथ है वो छोटी आती है, पता नहीं क्यों। जितने भी कंडेंसर माइक इसके साथ आते हैं, चाहे वो बोया का बी वाई एम एम वन आए, चाहे बोया का B Y M M one plus आए, इन सभी में इतनी ही छोटी सी वायर आती है, ज़्यादा लॉन्ग वायर नहीं आती है। ये मैं भी नहीं समझा आज तक क्यों। चाहे तो ये थोड़ी बड़ी वायर दे सकते थे लेकिन इन्होंने नहीं दी है। बाकी इसकी क्वालिटी बताएं तो ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का शॉक माउंट दिया इन्होंने। ये नहीं कि आपका ये टूट जाएगा, ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। यहाँ पर क्वार्टर इंच के थ्रेड के लिए स्पेस दिया है। इसको आप किसी भी, कोई भी ऐसा आपके पास किट है या फिर कोई भी आपका थ्रेड है उसके अंदर आप इसको कस सकते हैं। अब मैं आपको इसको इस शॉक माउंट में लगाकर दिखा देता हूँ। जब आप इसको ऐसे करेंगे तो ये इस तरह से फिट हो जाएगा। अब ये यहाँ पर फिट हो गया है अच्छे से। अब मैं आपको इसकी साउंड क्वालिटी एक बार सुना के दिखा देता हूँ। हमारे पास ये वायर है और यहाँ पर हम माइक्रोफोन वाले में ऑप्शन में लगाएंगे इसको। मेरे पास ये आईकू का फ़ोन है, इसके अलावा शाओमी का फ़ोन है। दोनों में मैंने ये कनेक्ट करके देखा है लेकिन ये कनेक्ट नहीं हो रहा है। आ, मैंने ये भी बदल के देख लिया। मैंने ये शाओमी के साथ जो ये ओटीजी केबल आई थी इसके साथ भी कनेक्ट करके देख लिया, ये भी नहीं हो रहा। इसके साथ ये सैमसंग की है, सैमसंग के साथ मैं सैमसंग के फ़ोन में ही कनेक्ट कर सकता हूँ। तो अब मैं सैमसंग के फ़ोन में ही कनेक्ट कर रहा हूँ। अब मैं रिकॉर्डर को ऑन कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो मैं जैसे ही प्ले करूँगा, अब ये यहाँ पर ये देखिए फ्रीक्वेंसी इसकी बढ़ रही है, इसका मतलब ये आवाज़ रिकॉर्ड कर रहा है। और मैं अपने मुंह के पास ले जाता हूँ तो देखिए ये आवाज़ अच्छे से और रिकॉर्ड कर रहा है। और इसको इधर की तरफ कर दूँगा तो कोई कोई ख़ास ज़्यादा आवाज़ रिकॉर्ड नहीं हो रही, लेकिन इधर करता हूँ तो आप तो आप देखिए कि अब मेरी आवाज़ ज़्यादा अच्छे से रिकॉर्ड हो रही होगी। और थोड़ा मोबाइल मुंह के पास ले जाता हूँ तो और ज़्यादा अच्छे से रिकॉर्ड हो रही है। लेकिन अगर मैं मुंह के पास ही रखूँ और इसको डिफरेंट डायरेक्शन में रखूँ, अपोजिट डायरेक्शन में रखूँ, तो भी आवाज़ अच्छे से रिकॉर्ड नहीं होती है। तो हमें जो है इसके सामने ही रहना पड़ता है आवाज़ रिकॉर्ड करने के लिए, क्योंकि ये एक यूनी डायरेक्शनल है, ओमनी डायरेक्शनल नहीं है। ये साइड की आवाज़ों को कम रिकॉर्ड करता है और इसके सामने जो बोल रहा होता है उसकी आवाज़ को ये ज़्यादा रिकॉर्ड करता है। जो भी बातें मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये कोई भी इसमें मैंने एडिटिंग नहीं की है। साथ ही मेरा एसी चल रहा है और मैं अब आपको फ़ैन चला कर दिखा देता हूँ। अब जो मेरा फ़ैन है वो दो नंबर पे स्टार्ट हुआ है, तो अभी चेक कर लेते हैं आपको साउंड क्वालिटी कैसी मिल रही होगी। और बैकग्राउंड नॉइज़ का भी आपको आइडिया मिल जाएगा। सॉरी, मैंने गलत बोल दिया, ये दो नंबर पे नहीं, ये चार नंबर पे है। मैं पाँच नंबर पे करता हूँ इसको। अब ये पाँच नंबर पे मेरा फ़ैन चल रहा है। मैं इसको कम करता हूँ धीरे धीरे। फोर पे है अब ये, और ये थ्री पर है। इसके बाद मैं इसको नंबर दो पे करता हूँ और अब मैं इसको वन पे कर रहा हूँ। अब मैंने ये वन पे कर दिया है। अब ये देख सकते हैं आपको साउंड क्वालिटी कैसी मिल रही होगी। मैं एक बार चुप हो जाता हूँ। साथ ही आप इससे बैकग्राउंड नॉइज़ का भी आइडिया लगा पा रहे होंगे। जब भी आप इससे आवाज़ रिकॉर्ड करेंगे तो इसकी साउंड क्वालिटी कैसी रहेगी या फिर इसके पीछे जो बैकग्राउंड नॉइज़ है उसको ये कितना कट करता है कितना नहीं, वो आप देखकर या सुनकर, देखकर तो नहीं सुनकर ही बता पाएंगे। तो इस तरह से इस माइक की क्वालिटी है। इसके अलावा मेरे पास एक माइक और है, बोया का B Y M M one mic जो है, ये एम एम वन प्लस है। उस माइक की सेंसिटिविटी थोड़ी कम है, इस माइक की सेंसिटिविटी थोड़ी ज़्यादा है। उस माइक में जो सेंसिटिविटी दी है वो थोड़ी कम है, तो उसकी क्वालिटी भी इतनी अच्छी नहीं है, उसकी क्वालिटी में थोड़ा सा बेस जो होता है वो काफ़ी कम आता है। इसमें साउंड भी ज़्यादा आती है और जो वॉइस है उसमें बेस भी अच्छा आता है। तो मुझे इसकी साउंड क्वालिटी अच्छी लगी, इसलिए मैंने ये मंगाया था। मेरे पास कई वायरलेस माइक भी है, लेकिन वायरलेस माइक से वो क्वालिटी नहीं आती है जो इस तरह के कंडेंसर माइक्रोफोन से आ जाती है। आपको ये वीडियो कैसी लगी है आप मेरे को कमेंट में ज़रूर बताइएगा। साथ ही अगर आपको किसी भी प्रोडक्ट का या किसी आइटम का रिव्यू देखना है, फुल रिव्यू देखना है, तो आप हमें कमेंट करके बताइए। मैं कोशिश करूँगा उस चीज़ का रिव्यू बनाने, हम कोशिश करेंगे उसको अरेंज करके और उसका रिव्यू बनाने की कोशिश करेंगे। साथ ही इस तरह की वीडियो बनाने में जो मेहनत लगती है उसके लिए ज़रूरी है कि आप सभी लोग हमारे चैनल को लाइक भी करें, शेयर भी करें और सब्सक्राइब भी करें। मेरी आपसे यही दरख्वास्त है कि आप जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाएं। मैंने अक्सर देखा है कि लोग वीडियो देखते तो बहुत हैं लेकिन सब्सक्राइब कम करते हैं, तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करिए और साथ ही जो बेल आइकन है उसको भी ज़रूर प्रेस करिएगा, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो जब भी आएगी तो आपको वो सबसे पहले मिलेगी। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.